तो ये जो रेसिपी है, ये रेसिपी तमाम हमारी सोसाइटी की जहाँ मैं रहता हूँ ना, उन महिलाओं के लिए जो हर बार मेरे को नीचे मिलती हैं वॉक करती हुई और कहती हैं, रणवीर आप सब कुछ बताते हो, आपने अच्छी सी नवरात्रि की थाली नहीं बताई, रणवीर आपने अच्छी सी नवरात्रि की थाली नहीं बताई। तो जी आज तमाम सोसाइटीज़ की, तमाम दुनिया की महिलाओं के लिए नवरात्रि की थाली बनाने जा रहा हूँ मैं। ध्यान से देख लीजिए क्योंकि रेसिपीज़ हैं तो बहुत सिंपल, लेकिन स्वाद पूरा आएगा। हिंदुस्तान में जब तक फीस्टिंग के साथ में फास्टिंग ना हो, यानी कि जब तक व्रत के साथ दावत ना हो, तब तक फिर फायदा क्या है। ठीक है जी। तो नमस्कार, मैं हूं दाऊद बरार, सॉरी नमस्कार मैं हूं व्रत बरार, नहीं नमस्कार मैं हूं रणवीर बरार, और मिलते हैं म्यूज़िक के उस पार। आज हम गरबे वाला म्यूज़िक बजाएंगे, नवरात्रि है तो जी। हर बार मैं पहले ही डिस्क्लेमर डाल देता हूँ, इस बार भी डाल रहा हूँ कि मैंने अपनी तरफ से पूरी रिसर्च करी, आजू बाजू की आंटियों को पूछा, मम्मा को पूछा, पल्लवी को पूछा, ऑफिस में पूछा कि भाई व्रत में क्या खाते हैं क्या नहीं खाते हैं। उसके बाद जो निष्कर्ष निकला उस बेसिस पे vrat ki thali बन रही है। इसमें आज आप 5 आइटम देखेंगे, ठीक है। एक तो देखेंगे sama chawal का पुलाव, दूसरा देखेंगे फलाहारी रायता, तीसरे देखेंगे kuttu ke pakode, चौथी देखेंगे मखाने की खीर, और पांचवी देखेंगे एक बहुत बढ़िया सी कड़ी, पीनट की यानी कि मूंगफली की कड़ी, ठीक है। और एक छठी चीज़ भी बोनस है, वो मैं आपको थोड़ी देर में बता दूंगा। तो कड़ी के लिए पहले पीनट तैयार कर लेते हैं। देखिए अभी ये जो मूंगफली है ये 2-3 जगह काम आएगी, इसलिए थोड़ी सी ज़्यादा ही कर लें। ये लीजिए, देखिए मूंगफली को थोड़ा ज़्यादा टोस्ट कर लें। अभी आप जितना ज़्यादा टोस्ट करेंगे बाद में उसको कम भूनना पड़ेगा। दूसरी चीज़ ये है sama chawal. sama chawal को अंग्रेजी में बार्नयार्ड मिलेट कहते हैं, और मज़े की बात है कि ये मिलेट है ज्वार और बाजरे के जैसी, पहाड़ों में बहुत होती है। सोक करने से पहले एक बार धो लेते हैं क्योंकि झंगोरा कई बार पुराना होता है ना, तो उसमें स्मेल आ जाती है। और एक्स्ट्रा पानी में सोक करें ताकि बाद में ये पानी भी निकाला जा सके।
और जिनको हमेशा ये प्रॉब्लम होती है ना कि अरे रणवीर ये मिलेट्स तो बड़ा टाइम लेते हैं पकने में, ज्वार बाजरा ये वो, उनको मैं हमेशा झंगोरे से या sama chawal से मिला देता हूँ। दूसरी तरफ मूंगफली हो रही है टोस्ट, हल्का से ऐसे कपड़े से दबा देते हैं, उससे क्या है ना वो छिलका निकलना जो है वो शुरू हो जाएगा। ब्राउन हो जाए तो अच्छा है, तो ब्राउन मूंगफली का टेस्ट जो है और अच्छा आएगा कढ़ी में, और कढ़ी में वो ब्राउन कलर आएगा क्योंकि हल्दी आप डाल नहीं सकते, तो कढ़ी में जो मूंगफली है उसी से रंग आएगा। तो यार सारी शिकायत दूर कर दूंगा मैं, मम्मा की, सोसाइटी की आंटियों की, दोस्तों की मम्मियों की, जो ये कहते हैं कि रणवीर नवरात्रि की थाली नहीं बनाता, नवरात्रि का खाना नहीं बनाता। इतना कम से कम मूंगफली को टोस्ट करना है, देखिए हल्के से ब्राउन स्पॉट्स आने दीजिए। हाँ, अब इस मूंगफली को डालिए एक कपड़े में, चारों तरफ से कीजिए बंद और ऐसे कर लीजिए। थोड़ी मूंगफली इसमें से निकाल लीजिए बाकी कामों के लिए, और बाकी इसमें रहने दीजिए कढ़ी के लिए। पाउडर पेस्ट जो भी हो कर लाइए। हैं, खीर के लिए ये दूध है, एक साइड में दूध उबलने देते हैं साहब। अब थोड़े ड्राई फ्रूट जो हैं साथ में कर लेते हैं फ्राई। अब इसे करते हैं क्रश, कुछ भी हैवी ले लीजिए और ऐसे मोटा मोटा क्रश करना है बस। अब 80% डाल दिया जी दूध में और 20% रख लिया अपने पास, जो हम बाद में डालेंगे पुलाव में।
और ये जो आपने ये मखाने की खीर बनाई है ना, इसके अंदर आप साबूदाना भी थोड़ा डाल सकते हैं अगर आपको चाहिए, अच्छे से सोक करके, मतलब 3-4 घंटे सोक किया हुआ साबूदाना। बाकी धीरे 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 प्रोग्राम चालू रहना चाहिए भाई और बहनों। दूध को मखाने के साथ रिड्यूस करना बड़ा अहम हिस्सा है इस रेसिपी का। हाँ डन है जी। अभी क्या करें, पकौड़े का काम शुरू करें? पकौड़ा तो फटाफट हो जाएगा। अरे आप पीस लाए, thank you very much. हाँ ये बिल्कुल सही पीसे हैं आप। जब ऐसे पेस्ट बनना शुरू हो जाए देखिए, तो समझ लीजिए कि मामला डन है। अभी कढ़ी का प्रोग्राम शुरू कर देते हैं जी। कायदे से ग्राउंडनट ऑयल या मूंगफली का तेल, ये गया जीरा, ये गई हरी मिर्च, कड़ी पत्ता, हींग और साथ में अपना पीनट का पेस्ट। अभी पीनट के पेस्ट को थोड़ा सा भून लीजिए, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला था कि पीनट को थोड़ा ज़्यादा भून लीजिए ताकि बाद में काम कम करना पड़े। वो ये वाला काम था। अगर आप वहाँ पे पीनट कच्चा रखते तो यहाँ पे उसको भूनना पड़ता। ये पीनट की जो भीनी भीनी खुशबू है जो भूनने से आती है, अगर वो नहीं आई कढ़ी में तो फिर क्या फ़ायदा। जो भी लम्ब्स निकालने यही निकाल लीजिए, बाद में निकालने का मौका शायद ना मिले। अब लीजिए दही और पानी। आप मट्ठा यानी कि बटर मिल्क भी ले सकते हैं, सिर्फ पानी भी डाल सकते हैं और खटास के लिए कोकम डाल सकते हैं आप, है ना। कोकम जो है वो फल है, वो व्रत में खाते हैं। मूंगफली के भुनने की खुशबू आ गई। अब धीरे धीरे इसमें शुरू में थोड़ा धीरे डाल लीजिए ताकि गांठें ना पड़े, और एक बार आप कॉन्फिडेंट है कि गांठ नहीं पड़ रही है फिर पूरा डाल दीजिए। महाराष्ट्र में व्रत के टाइम बहुत फेमस है, इसे दाण्याची आमटी कहते हैं, यानी कि मूंगफली की करी। सींग दाने से आया दाना और आमटी मतलब कड़ी, तो सींग दाने की कड़ी। ये देखिए कड़ी में एक बार बॉयल आ गया ना, तो उसको धीरे धीरे पकने देना है और सॉल्ट आप डाल सकते हैं इसके अंदर। अगर आपको खटास कम लग रही है, आपको कड़ी और खट्टी चाहिए तो अमचूर भी डाल सकते हैं इसके अंदर।
चलो जी चूल्हा खाली करें। ये तो हो गई हमारी खीर। सब ड्राई फ्रूट सब निकाल लीजिए साहब। ये हो गई मखाने की खीर, ठीक है। ये हो गई हमारी कढ़ी। तो क्या हो गया, खीर रेडी हो गई, कढ़ी रेडी हो गई, चावल तो 1 मिनट में रेडी हो जाएगा। पकौड़े बना लेते हैं, पकौड़े का बैटर बना लेते हैं, है ना। तो अगर आप व्रत में आलू खाते हैं तो आलू ले लीजिए, अगर आप व्रत में आलू नहीं खाते हैं तो शकरकंदी ले लीजिए। उसको बारीक बारीक काट लीजिए। छिलका निकालना है निकाल लीजिए, नहीं निकालना मत निकालिए, टोटली आपकी श्रद्धा है। थोड़ा चॉप कड़ी पत्ता, थोड़ा चॉप धनिया, थोड़ी चॉप मिर्च, थोड़ा जीरा और kuttu ka atta. कुट्टू जो है उसको इंग्लिश में कहते हैं बकवीट, पहाड़ का ग्रेन है, बहुत लाइट होता है। कुछ लोग मैंने देखा है व्रत में अदरक खा लेते हैं, जो व्रत में अदरक खाते हैं वो कड़ी के तड़के में अदरक डाल सकते हैं, ग्रेटेड अदरक पकोड़े के बैटर में डाल सकते हैं, अदरक हरी मिर्च को साथ में कूट के भी रख सकते हैं और उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं पुलाव में, बैटर में और कड़ी में। बैटर को ज़्यादा एकदम पतला नहीं करना है, ये इतना मोटा रखना है देखिए, ताकि ड्रॉप करे बस। और हल्का सा तेल क्रिस्पीनेस के लिए। दूसरी चीज़ क्या है, इसको बैटर बनने के बाद कम से कम नहीं तो 10 मिनट छोड़िए। kuttu ka atta फूलने में वक्त लेता है, है ना। अगर 15-20 मिनट छोड़ सकते हैं तो और अच्छा है, नहीं तो 10 मिनट तो आपको छोड़ना ही छोड़ना है, आप ये समझ लीजिए। kuttu ka atta हार्श होता है ना, रफ होता है, तो फूलने में वक्त लेता है। पानी ज़्यादा है ना तो गैस फुल तेज। और क्या बताया मैंने कि एकदम से डालने के बाद नहीं चलाना है, थोड़ा सेटल हो जाए फिर चलाना है उसको। एकदम से डालने के बाद चलाएंगे तो क्या होगा, पकौड़े का तेल के अंदर बन जाएगा बम, और आप कहेंगे रणवीर आपने बताया नहीं।
ये मैंने हाफ डन किया है, हाफ डन मतलब 70% के लगभग पका लिया है। लास्ट में गरम गरम निकाल देंगे फिर, है। ओके जी, अब क्या रह गया? कुछ नहीं, अब एक तरफ पुलाव चढ़ा देते हैं बस। ये देखिए झंगोरे उर्फ sama chawal को जितना आप सोक करेंगे उतना अच्छा है, बराबर से अंदर तक पकेगा। दूसरी चीज़ उतना साफ होगा, पानी इसका जितना आप निकालेंगे उतने सुखी रहेंगे। ये बार्नयार्ड मिलेट जो है सफ़ेद भी आती है और लाल भी आती है। लाल वाली जो है वो डी हस्क्ड होती है, यानी कि उसके ऊपर से हस्क नहीं निकला होता, वो न्यूट्रिशियस होती है, पकने में वक्त लेती है। घी, भाई vrat ka khana है तो घी में बनना चाहिए ना, क्योंकि घी से शुद्ध कुछ होता है क्या? यहाँ तो मैंने लॉजिक भी दे दिया साथ में, घी को बेचने का मौका नहीं छोड़ते रणवीर बरार। sama chawal उर्फ व्रत का चावल उर्फ झंगोरा उर्फ बार्नयार्ड मिलेट, अब तो आपको सब पता है साहब। हल्का सा इसको घी में पहले चला लेना है और पानी डालने से पहले ना, ताकि घी अच्छे से लग जाए। उससे क्या है, खिला खिला रहेगा ये। दूसरा, उसको घी में भूनने से जो ऑफ स्मेल होती है ना, ऑफ स्मेल चली जाती है, इसलिए घी में भूनना is always a good idea. Actually कुछ भी घी में भूनना is always a good idea है ना। अभी मुझे लग रहा है कि पकौड़े फाइनल तल के रेडी कर देते हैं, फिर आपको एक क्विक सब्जी दिखा देते हैं।
प्रॉपर क्रिप्सी होने देना इसको, प्रॉपर क्रिप्सी, कंजूसी नहीं करनी। क्रिप्सी नहीं होगा तो फिर नज़ारा नहीं आएगा साहब। नाइस, क्रिप्सी करारा पुलाव भी होने वाला, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। तो जो बोनस मैंने बताया था ना साहब, बहुत सिंपल है। हर अच्छी चीज़ की शुरुआत होती है घी से, इसलिए ले घी, जीरा, और जीरे के बाद कड़ी पत्ते और मिर्ची का पेस्ट, पानी का छींटा। ब्यूटीफुल, देखिए क्या खिला खिला है। हल्का सा घी और घी ताकि अच्छे से रम जाए उसमें, उसको टॉस कर दिया, बस। नाइस। पुलाव के ऊपर थोड़ा धनिया एंड रेडी। अपनी शकरकंदी की सूखी सब्जी, उसके ऊपर भी थोड़ा धनिया एंड रेडी। हल्की सी शक्कर शकरकंदी की सब्जी में। आप चाहें तो वो जो कड़ी है ना, धान्याची आमटी यानी कि मूंगफली की कड़ी, उसके अंदर भी थोड़ी शक्कर डाल सकते हैं आप। हाँ, और लास्ट में जो सींगदाना बचा हुआ है ना, 20% रखा है ना आपने, वही वाला। डन। कौन कहता है कि कम में ज़्यादा नहीं हो सकता बताइए, हैं? या व्रत में खाना नहीं हो सकता बताइए। एक पुलाव, एक सब्जी, एक पकौड़ा, एक कढ़ी, एक खीर, और देखिए देखते देखते मिनट रायता भी बन जाएगा। फास्टिंग है या फीस्टिंग है, you decide. हर घर में, हर मोहल्ले में, हर सोसाइटी में, हर परिवार में, हर नेबरहुड में एक कोई ऐसा ज़रूर होता है, आप कुछ भी डाल दो बोले नहीं हमारे यहाँ तो व्रत में ये भी नहीं खाते, होता है ना। हमारे यहाँ भी है एक ऐसे व्रत पुलिस, इसका नाम है श्वेता, उसे कुछ भी बोल दो बोलती है नहीं खाते। बूफे लगा दिया है हमने, व्रत का बूफे, फीस्ट है। फास्ट और फीस्ट में सिर्फ एक ई तो है, ई हटा दो, ई जोड़ दो, बस। FAST और FEAST।
देखते ही देखते 6 चीज़ें तैयार कर दी हमने व्रत की। तो अब अगर आप चाहें तो मैं ये 6 वीडियो बना देता हूँ। vrat ki kheer, व्रत का पुलाव, व्रत के पकौड़े, व्रत की कढ़ी, vrat ki sabji, व्रत का रायता, या फिर एक साथ देख लीजिए और बढ़िया से अपनी थाली का जुगाड़ कर लीजिए। थाली नहीं बनानी तो कोई बात नहीं, रोज़ एक एक चीज़ बना के ट्राई करिए। तो जी मेरी तरफ से आप सबको शुभ Navratri, happy fasting, happy feasting. खूब मज़े करिए, खूब भक्ति करिए, खूब गरबा करिए, खूब डांडिया खेलिए, खूब खाना खाइए और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली ये रेसिपी शेयर करिए और नीचे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हाँ, thank you. Actually recipe नहीं है, रेसिपीज हो गई हैं। इसके बाद नवरात्रि में कुछ बनाने की जरूरत ही नहीं साहब। ऐसे दोस्तों को बुलाइए एक दिन, ऐसे लाइन से तो थालियां लगा दीजिए।